हेलो दोस्तों, welcome to my channel diet and fitness. मैं हूं आपकी होस्ट डाइटिशियन आकांक्षा। आज की वीडियो में दोस्तों हम देखने वाले हैं कि मछली खाने से हमारे शरीर को कौन से कौन से फ़ायदे होते हैं। तो दोस्तों आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्हें मछली यानी कि फ़िश खाना बहुत ज़्यादा पसंद है, या फिर जिसे सी फूड कहते हैं, यानी किसी भी प्रकार का जो समुद्री भोजन होता है, ख़ासतौर पे जो मछलियाँ होती है अलग-अलग प्रकार की, वो खाना ऐसे लोगों को बहुत पसंद आता है। और अगर आपने थोड़ा सा नोटिस किया होगा, गौर से देखा होगा, तो अगर आप इनकी त्वचा देखो या फिर उनके बाल अगर आप देखो, ऐसे लोगों के जो लोग मछली बहुत ज़्यादा खाते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छे बाल होते हैं, बहुत ही ज़्यादा चमकदार और ग्लोइंग त्वचा होती है। उसका कारण भी वैसा है, मछली जो होती है उसमें कई सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। ख़ास तौर पे अगर हम देखें तो हाई क्वालिटी प्रोटीन जो होता है वो बहुत ही अच्छी मात्रा में हमें मछली से मिलता है। हाई क्वालिटी प्रोटीन के साथ साथ ओमेगा थ्री फैटी एसिड जिसे हम कहते हैं, उसी के साथ साथ विटामिन्स है, vitamin B complex, B two vitamin जिसे हम कहते हैं, या फिर ऐसे कई सारे पोषक तत्व जो होते हैं, calcium है, phosphorous है, जिंक है, magnesium है, ऐसे कई सारे पोषक तत्व मछली से हमारे शरीर को मिलते हैं। प्रोटीन के साथ साथ जो इसेंशियल फैट्स यानी कि ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं वो हमारे शरीर के और हमारे दिमाग के विकास के लिए बहुत ही ज़्यादा मदद करते हैं। इन सारे पोषक तत्वों के साथ साथ विटामिन डी है जो कि हमारी हड्डियों के लिए काफ़ी अच्छा होता है, या फिर आयोडीन जो होता है, ऐसे पोषक तत्व भी मछली से पाए जाते हैं। तो मछली से आप अलग-अलग प्रकार की रेसिपीज़ भी बना सकते हो, बहुत ही अलग-अलग वैरायटी में मछली आती है, आप अलग-अलग पदार्थ बना के खा सकते हो और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है हमारे शरीर के लिए। तो दोस्तों आज हम यही देखने वाले हैं कि मछली के हमारे शरीर को कौन से कौन से फ़ायदे होते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरी जो भी नई वीडियोस आएगी उसकी सारी वीडियोस की जानकारी आपको मिल जाएगी। सबसे पहला फ़ायदा है मछली का हमारे शरीर को, जो कि है ये विकास यानी कि ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो मछली के अंदर जो काफ़ी अच्छी मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स पाए जाते हैं वो हमारे दिमाग के और हमारे शरीर के विकास के लिए काफ़ी आवश्यक होते हैं। दो प्रकार के इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड हम कहेंगे, डी एच ए और ई पी ए, ऐसे जो दो प्रकार होते हैं वो दोनों की अच्छी मात्रा इसमें पाई जाती है। तो इसीलिए ख़ास तौर पे गर्भावस्था में जो पेट में बच्चा है उसके विकास के लिए, उसके दिमाग के विकास के लिए मछली का सेवन करना काफ़ी आवश्यक है। लेकिन एक बात यहाँ पे और हो जाती है कि कई सारी मछलियाँ होती है जिनमें मर्क्यूरी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, जो कि एक जहरीला पदार्थ ऐसे हो सकता है शरीर के लिए, तो इसीलिए ज़्यादा मात्रा में इसका सेवन नहीं करना है।
लो मर्क्यूरी मछलियों की अगर हम बात करें तो सालमन मछली है या फिर सार्डीन मछली जो आती है वो काफ़ी अच्छी होती है। तो ख़ास तौर पे गर्भावस्था के दौरान अगर आप ये मछली लेते हो तो ठीक है, और वो भी आपको अच्छे से पका के लेना है, अच्छे से साफ़ करके और अच्छे से पका के ही वो मछली लेनी है। किसी भी प्रकार का जो कच्चापन होता है, जो एक रॉ मछली जिसे हम कहते हैं, वैसा उसके अंदर नहीं रहना चाहिए, क्योंकि उससे फिर जो मर्क्यूरी होता है उसका खतरा बढ़ सकता है। और उसी के साथ आँखों के लिए भी ये काफ़ी अच्छा होता है। जो DHA का अच्छा प्रमाण होता है वो हमारी आँखों के सेहत के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। तो इसीलिए मछली का सेवन करने से ये सारे जो फ़ायदे होते हैं वो हमारे शरीर को मिलते हैं। दूसरा फ़ायदा है मछली का हमारे दिमाग के लिए। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा कि उम्र के हिसाब से थोड़ी सी जो हमारे ब्रेन की यानी कि दिमाग की शक्ति होती है, कार्य होता है, वो थोड़ा-थोड़ा कम हो जाता है। छोटी-छोटी चीज़ें भूलने को होती है और अगर आप देखो तो अल्जाइमर जैसी जो ख़तरनाक बीमारियां होती है उनका खतरा भी बढ़ता जाता है। तो इसी के कारण अगर मछली का सेवन अच्छी मात्रा में किया जाए तो ऐसे अल्जाइमर जैसी जो बीमारियां होती है उनका खतरा कम हो सकता है। अगर आप देखें तो उम्र के साथ साथ ये याददाश्त कम होना या फिर स्मृति कम होना, दिमाग का जो कार्य होता है वो थोड़ा कम होना, ये बहुत ही आम बात है, लेकिन उसे भी आप रोक नहीं पाओगे। लेकिन अगर अच्छी मेमोरी चाहिए होती है बढ़ती उम्र में तो मछली का सेवन करने से मेमोरी अच्छी रखने के लिए, याददाश्त अच्छी रखने के लिए ये काफ़ी मदद करता है। उसी के साथ साथ भावनिक विकास जो होता है उसके लिए भी ये काफ़ी मदद करता है। तो ख़ास तौर पे इसीलिए जब भी उम्र बढ़ती जाती है तभी मछली का सेवन ज़रूर करना चाहिए। और दूसरी बात ये भी है कि उम्र के साथ साथ जो आँखों का भी कार्य थोड़ा-थोड़ा कम होता जाता है उसे भी स्लो करने के लिए, उसकी जो देरी होती है उसे बढ़ाने के लिए भी मछली काफ़ी मदद करती है। उसके बाद मछली का फ़ायदा जो होता है हमारे शरीर को वो है हमारी हड्डियों की मजबूती के लिए। मछली के अंदर काफ़ी अच्छी मात्रा में विटामिन डी पाया जाता है जो कि calcium के अब्जॉर्प्शन के लिए, calcium के शोषण के लिए काफ़ी आवश्यक है। तो इसीलिए सैल्मन है या फिर हेरिंग मछली जो होती होती है, ऐसी अलग-अलग प्रकार की मछलियों का सेवन आप कर सकते हो। उसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी बाकी की मछली भी पसंद है तो ऐसी सारी मछलियों का सेवन अगर आप अच्छी मात्रा में करते हो तो वो भी विटामिन डी की एक अच्छी मात्रा आपके शरीर को देगा। और फिर उम्र के साथ साथ कभी-कभार अर्थराइटिस है या फिर हड्डियों की जो भी समस्या आ जाती है, कभी-कभार फ्रैक्चर होता है या फिर हड्डियों में दर्द होता है, हड्डी टूट जाती है, ऐसी सारी समस्याओं को जल्दी रिकवर करने के लिए या फिर ऐसी सारी समस्याओं से दूर रहने के लिए आपको ये काफ़ी मदद करेगा। हड्डियों के बाद हमारे दिल के स्वास्थ्य के लिए भी मछली काफ़ी अच्छी रहती है। मछली के अंदर क्योंकि ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स पाए जाते हैं और जैसे मैंने बताया कि दो प्रकार इसके जो है EPA और DHA, ये दोनों काफ़ी अच्छे होते हैं हमारे दिल के स्वास्थ्य के लिए। तो हार्ट अटैक का खतरा है, हार्ट स्ट्रोक है या फिर दिमाग ब्रेन स्ट्रोक जिसे हम कहते हैं, इन सारी समस्याओं का खतरा ये कम करता है। उसी के साथ साथ हमारा जो ब्लड प्रेशर, जो रक्तचाप होता है, उसे कम करने के लिए या फिर उसे नियंत्रित करने के लिए भी ये काफ़ी मदद करता है। और जो क्योंकि इसके अंदर, मछली के अंदर अच्छी मात्रा पाई जाती है ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स की, तो हमारे शरीर का जो कोलेस्टेरॉल होता है उसके नियंत्रण के लिए भी ये काफ़ी अच्छा होता है। तो इतने सारे जो benefits होते हैं वो अच्छे होते हैं हमारी दिल के सेहत के लिए। तो इसी के कारण मैकरल है या फिर टूना है, बाकी की जो मछलियाँ होती हैं, ऑयस्टर्स जो आते हैं, ऐसी अलग-अलग प्रकार की मछलियों का आपको एक अच्छी मात्रा में सेवन करना चाहिए ताकि आपका बीपी नियंत्रण में रहने के लिए या फिर आपका दिल स्वस्थ रहने के लिए मदद होगी। मछली खाने से जो अगला फ़ायदा होता है हमारे शरीर को, वो है हमारे शरीर का कैंसर से बचाव। क्योंकि मछली के अंदर अच्छी मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स पाए जाते हैं और बाकी के भी कई सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं, तो उसके कारण से फिर हमारे शरीर की जो रोग प्रतिकार शक्ति होती है, इम्यूनिटी होती है, उसे बढ़ाने के लिए ये मदद करता है। उसी के साथ साथ जो फ्री रेडिकल्स की वजह से सेल्स का डैमेज होता है, सेल्स का नुकसान होता है, उसे कम करने के लिए या फिर उसे रोकने के लिए भी ये काफ़ी मदद करता है। तो अगर आप एक अच्छी मात्रा में मछली का सेवन करते हो तो फिर आपको महसूस होगा कि बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स होती है वो यहाँ पे कम हो जाती है। उसी के साथ साथ त्वचा का कैंसर है या फिर ब्रेस्ट कैंसर है, प्रोस्टेट कैंसर है, ऐसे कई सारे खतरनाक कैंसर से बचाव करने के लिए ये काफ़ी मदद करती है। अगला फ़ायदा है मछली का हमारे श्वसन के लिए। मछली के अंदर काफ़ी अच्छी मात्रा में पोटेशियम और जो बी कॉम्प्लेक्स विटामिन्स होते हैं वो पाए जाते हैं, जो कि हमारे श्वसन तंत्र की रक्षा करने के लिए काफ़ी मदद करते हैं और अस्थमा जैसी जो बीमारियां होती है उनसे हमारी रक्षा करते हैं। ख़ासतौर पे अगर आप देखो तो बच्चों में जो अस्थमा हो जाता है उसे कम करने के लिए या फिर उसे अवॉइड करने के लिए भी आप मछली का सेवन कर सकते हो। उसी के साथ साथ लगातार खांसी अगर किसी को होती है तो फिर उसके कारण बहुत ही ज़्यादा सूजन या फिर कभी कभार जलन, इन्फ्लेमेशन जैसा लगता है, तो उसे कम करने के लिए भी ये काफ़ी मदद करता है। तो इसीलिए श्वसन की किसी भी प्रकार की तकलीफ़ अगर आपको होती है तो भी आप मछली का सेवन कर सकते हो। श्वसन के साथ साथ जो अगला फ़ायदा होता है मछली का वो है हमारी त्वचा के लिए और हमारे बालों के लिए। तो मछली के अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स की अच्छी मात्रा पाई जाती है। उसके कारण जो इसेंशियल ऑयल होता है एक प्रकार का, जो कि हमारी जो शरीर होता है हमारा, वो खुद से प्रोड्यूस नहीं कर पाता है, शरीर के अंदर उसकी निर्मित नहीं होती है, तो इसीलिए हमारे आहार से लेना काफ़ी आवश्यक होता है। और जब भी आप आहार से ओमेगा थ्री युक्त पदार्थों का सेवन करते हो तो फिर त्वचा के जो ऑयल्स होते हैं, नेचुरल ऑयल्स होते हैं, उन्हें बैलेंस रखने के लिए, नियंत्रित रखने के लिए ये काफ़ी मदद करता है। उसी के साथ साथ हमारी त्वचा का जो हार्मोनल बैलेंस है उसे भी अच्छा रखने के लिए ये मदद करता है और फिर इसका काफ़ी अच्छा असर आपकी त्वचा पे दिखता है। त्वचा बहुत ही चमकदार और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है अगर आप मछली का सेवन अच्छी मात्रा में करते हो। बालों की अगर हम बात करें तो मछली के अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स के साथ साथ जो magnesium की भी अच्छी मात्रा पाई जाती है, बाकी के भी कई सारे पोषक तत्व होते हैं, तो उसी कारण ये बालों का जो गिरना होता है उसे काफ़ी कम कर देते हैं। जो बाल गिरते हैं या फिर टूट जाते हैं, ये सारी प्रॉब्लम्स को कम करने के साथ साथ बालों की ग्रोथ को भी ये बढ़ाते हैं। तो अगर घने बाल आपको चाहिए तो मछली का सेवन आप आपके आहार में ज़रूर कर सकते हो। उसी के साथ साथ जो हमारी स्कैल्प होती है, यानी कि सिर की जो त्वचा होती है, उसे भी ये नमी अच्छी तरीके से देता है। तो बहुत ही ज़्यादा ड्राई बाल जो होते हैं, फ्रिजी होते हैं, ऐसे बालों को अवॉइड करने के लिए भी ये काफ़ी अच्छा रहता है, यानी कि बालों को भी ये अच्छे से नमी देता है और बालों को भी चमकदार बनाता है। लेकिन आपको चीज़ यहाँ पे याद रखनी है कि जो मछली आप खाते हो वो ज़्यादा तौर पे कम तेल में बनाई हुई होनी चाहिए, क्योंकि आप जितना ज़्यादा तेल में अच्छे से फ्राई करके उसे बनाओगे उतना उसके पोषक तत्व भी निकल जाते हैं और उसी के साथ साथ जो ऑयल आपके शरीर में जाएगा उसका फिर बुरा असर आपकी त्वचा पे या फिर आपके बालों पे दिख सकता है। तो इसीलिए ग्रिल्ड मछली है या फिर रोस्टेड fish होती है, ऐसे अलग-अलग प्रकार में जितना कम तेल के साथ हो सके उतना आप मछली बना के ले सकते हो। अगला फ़ायदा है मछली का वज़न कम करने के लिए। मछली के अंदर काफ़ी अच्छी मात्रा में प्रोटीन के साथ साथ ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स पाए जाते हैं, जो कि वज़न नियंत्रित करने के लिए या फिर वज़न कम करने के लिए काफ़ी अच्छा पर्याय हो जाता है, क्योंकि इसमें फैट या फिर चर्बी की मात्रा ज़्यादा नहीं होती है, लेकिन इसमें प्रोटीन भरपूर होता है, तो वज़न कम करने के लिए वो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। उसी के साथ साथ अगर आप कसरत करते हो, जिम करते हो, तो उसके दौरान जो आपको एनर्जी चाहिए, ऊर्जा चाहिए, वो भी ये अच्छी मात्रा में देती है और जो सेल डैमेज होता है उन्हें रिपेयर करने के लिए भी ये काफ़ी अच्छी होती है। तो इसीलिए ख़ास तौर पे जो लोग अच्छे से जिम करते हैं या फिर अदरवाइज़ भी अगर आप आपके आहार में मछली का समावेश करते हो तो फिर आपका वज़न नियंत्रण करने में, वज़न कम करने के लिए ये काफ़ी मदद करेगा। और एक फ़ायदा मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी मछली का, जो कि है अच्छी नींद लाने के लिए। बहुत बार ये होता है कि तनाव के कारण या फिर स्ट्रेस के कारण, डिप्रेशन के कारण नींद जो होती है वो बहुत ही हमारी कम हो जाती है या फिर अच्छी नींद नहीं लगती है। तो ऐसी प्रॉब्लम में भी आप मछली का सेवन कर सकते हो। अगर आप अच्छी मात्रा में मछली लेते हो अपने आहार में तो फिर अच्छी नींद आने के लिए ये आपको काफ़ी मदद करेगी।
तो ये इतने सारे फ़ायदे होते हैं दोस्तों मछली के हमारे शरीर को। तो मुझे उम्मीद है कि अब से आप मछली का अच्छी मात्रा में सेवन करना चालू कर दोगे। उसी के साथ साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना भी बिल्कुल ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी करें। मैं अब आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।